जै जोहार, जै आदिवासी, स्टेज पे कॉंग्रिस पार्टी के वरिश नेता, हमारे प्यारे कारे करता, आदिवासी भाईयों और बहनों, आप सबका यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, कैसे हैं आप? जैसे कमलनाच जी ने कहा, मैं तांतिया मामा, मेरे लिए तांतिया मामा एक चिन है, एक सोच है, व्यक्ति एक व्यक्ति जरूर थे, मगर वो एक चिन और एक सोच और एक विचारधारा भी थे, और उनकी विचारधारा के कारण, उनकी सोच के कारण, मैं आज यहां आया हूँ. आज मैं उनके बारे में पढ़ रहा था, और मैंने देखा कि वो 26 जनुवरी को पैदा हुए थे, और वही दिन है, जब हमारा देश पैदा हुआ, गन्तंत दिवस का दिन, तांत्या मामा का जनम दिन था, तो इसमें भी एक मेसिज है, कुछ दिन पहले, मैंने महराष्टा में एक भाशन किया, और उसमें मैंने आदिवासी शब्द के बारे में बोला, आदिवासी का मतलब, जो हिंदुस्तान में सबसे पहले, सबसे पहले रहते थे, मतलब, जब इस देश में कोई और नहीं था, तब भी, आप लोग, इस देश में रहते थे, अगर आप आदिवासी हो, और अगर आप यहां, सबसे पहले रहते थे, तो इसका मतलब ये बनता है, कि आप इस देश के असली मालिक हो, सभी बात, ये ये जो शब्द होते हैं, ये बहुत चीजें छुपाते हैं, बहुत चीजें ये दिखा भी सकते हैं, जैसे आप तांतिया मामा के बारे में सोचें, तो आपके दिमाग पर कौन से शब्द आते हैं, पताइए, कौन सा शब्द आता है सबसे पहले जब आप तांतिया मामा के बारे में सोचते हो, आदिवासी आता है संघर्ष आता है निड़ता आता है करांतिकारी आता है ये शब्द आते हैं और जब वो अंग्रेजों के सामने फांसी पे चड़ रहे थे तो आपको क्या लगता है उनके दिल में डर था या नहीं सवाल नहीं उठता उनके दिल में डर नहीं था क्यूं नहीं था उसका कारण क्या था उनके दिल में आम आदमी चड़ता है फांसी के सामने खड़ा हो जाता है डर जाता है नहीं मगर जो आपके तांतिया मामा थे जब वो चड़े फांसी पे उनके दिल में डर क्यों नहीं था क्योंकि उनके डर को जो उनके दिल में आपके लिए प्यार था उसने मिटा दिया तो जब हम उनकी उनके बारे में सोचते हैं कि हमारे दिमाग में ये शब्द आते हैं कि निडर कि संगर्ष कि महबब ये शब्द आते हैं कि कुछ दिन पहले मैंने प्रधान मंत्री का एक भाषन सुना और उसमें उन्होंने एक निया शब्द प्रयोग किया वन वासी अब ये शब्द इसके पीछे एक दूसरी सोच है आदिवासी के पीछे सोच है कि ये देश के पहले मालिक आप हो इसका मतलब अगर आप पहले मालिक हो तो आपकी जमीन पर जंगल पर जल पर आपका हक होना चाहिए मगर वहां रुकना नहीं है आप असली मालिक हो तो आपको और आपके बच्चों को अधिकार मिलने चाहिए अगर आपका बच्चा इंजिनियर बनने का सपना देखे सरकार को आपकी पूरी मदद करनी चाहिए अगर आप मेंसे कोई डॉक्टर बनना चाहे आपकी बेटी डॉक्टर बनना चाहे उसकी पूरी मदद होनी चाहिए क्यों क्योंकि आप असली मालिक हो आप पहले मालिक हो तो सबसे पहला आपका काम होना चाहिए मतलब जंगल तो आपका है मगर जंगल के बाहर भी आपको अधिकार मिलना चाहिए और जब बीजेपी की सरकारे स्कूल और कॉलेज को प्राइविटाइज कर देती है उद्योग पतियों के हवाले कर देती है या हस्पतालों को उद्योग पतियों के हवाले कर देती है तो आपके बच्चे शिक्षा नहीं पात पाते और आपके परिवारों को जब हस्पताल की जरुरूत होती है आप वहाँ नहीं जा पते जब बीजेपी पप्लिक सेक्टर को बंद करती है रेलवेज को बीएची एल को प्राइवेटाइज करने का काम बेचने का काम करती है तो वो सीधा आदिवासियों को चोट मारती है देखिए मैं आपसे पूछता हूँ नोट बंदी से आपको फाइदा हुआ या नुकसान GST, नोट बंदी और कोरोना के समय जो सरकार ने किया दलितों को, पिछणों को, आदिवासियों को किसानों को, मजदूरों को उन्होंने चोट मारी मैं भाशनों में कहता हूँ यह पॉलिसिया नहीं थी, यह हत्यार है अब नरेंद्र मोदी जी एक नाया शब्द लाएं वनवासी इसका मतलब अलग है सबसे पहला इसका मतलब यह है कि आप पहले मालिक नहीं हो आप सिरफ जंगल में रहते हो पहला मतलब यह दूसरा मतलब कि जंगल के बाहर आपको वन के बाहर कोई भी आपको अधिकार नहीं मिलना चाहिए और तीसरा मतलब जो आपको दिख रहा है जहां भी हम देखें बीजेपी की सरकारे जंगल को उद्योग पतियों को दे रही है जंगल काटे जा रहे है आस्ते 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 हिंदुस्तान में जंगल खतम होते जा रहे है सही बोला गल्प बोला सही तो तीसरा मतलब यह है कि जब इस देश से जंगल खतम हो जाएंगे तो फिर आपके लिए इस देश में कोही जगा नहीं बचेगी यह तीसरा मतलब है यह मैंने आपको शब्द क्यों बताए क्योंकि इन शब्दों के पीछे विचारधारा है हम आदिवासी कहते हैं क्योंकि हम इस बात को मानते हैं कि आप हिंदुस्तान के असली और पहले मालिक हो वो वनवासी कहते हैं क्योंकि वो आपके सारे के सारे अधिकार आपसे छीनना चाहते हैं और आपको यह याद नहीं दिलाना चाहते कि आप ही इस देश के पहले और असली मालिक हो तो सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि ये जो बीजेपी के लोगों ने आपके उपर अपमान किया है ये जो शब्द इनों ने आपके लिए प्रयोग किया है वनवासी इसके लिए ये आपसे माफी मांगे हाथ जोड़के हिंदुस्तान के आदिवासियों से ये माफी मांगे और उनसे कहें कि आप वनवासी नहीं हो आप आदिवासी हो और आप हिंदुस्तान के पहले मालिक हो और हम आपको जो भी अधिकार चाहिए वो हम आपको देंगे और दूसरा काम माफी माँगने के बाद पहले नहीं माफी माँगने के बाद दूसरा काम जो यह आप से जंगल चीनते हैं जो हम पैसा कानून लाए जमीन अधिकरन बिल लाए फॉरस्ट राइट अक्ट लाए इन तीन कानूनों को यह जो कमजोर करते हैं और आपकी जो जमीन है जो आपसे चीनते हैं आपका जल है आपका जंगल है जो आपसे चीनते हैं वो आपको वापस देने का काम शुरू करते हैं और अगर यह नहीं करेंगे तो जैसे ही हमारी यहां सरकार आईगी हम आदिवासी शब का प्रहुक करेंगे और जो आपके हक हैं एक के बाद एक एक के बाद एक आपको देना शुरू कर देंगे और जो आपकी जमीन है उसका अधिकार जल और जंगल का अधिकार आपको वापिस देना शुरू कर देंगे आप जानते हो कि आदिवासियों के खिलाफ सबसे ज़ादा अत्यचार मध्यप्रदेश में होता है पुरा मध्यप्रदेश का आदिवासी जानता है कि अगर किसी प्रदेश में आदिवासियों के खिलाफ अत्यचार होता है तो उस प्रदेश का नाम मध्यप्रदेश है एसा प्रदेश हमें नहीं चाहिए हमें आदिवासियों को इज़त देने वाला प्रदेश चाहिए आदिवासियों को रक्षा करने वाला प्रदेश चाहिए और यह जो वनवासी शब्द है इसका प्रदेश हमें नहीं चाहिए आप सवाए प्यार से आपने मेरी बात सुनी औ और आपने मेरी बात बहुत अच्छी तरह समझ ली है। मैं आपके चेहरे देख रहा हूं आपको बात समझ आ गई है। सब समझ गए हैं। यह जो बीजेपी के विचारधारा है याद रखिए। अभी हम तांतिया मामा की बात कर रहे हैं। एक सेकंड भाई। तांतिया मामा की बात कर रहे हैं। तांतिया मामा को फासी पे किस ने चड़ाया। अंग्रेजों ने सही और RSS ने अंग्रेजों की मदद की यह पूरा पूरी दुनिया और हिंदुस्तान जानता है। तो याद रखिए अंग्रेजों ने तांतिया मामा को फासी पे चड़ाया। मगर RSS की विचार धारा ने उनकी मदद की। यह भी मत भूलिये। वनवासी शब्द के पीछे यह भी सोच है। और यह सिरफ तांतिया मामा जी के साथ नहीं किया गया। यह पिरसमुंडा जी के साथ भी किया गया। इन दोनों महापुर्शों ने आदिवासीयों की लड़ाई लड़ी। अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी। और कॉंग्रेज पार्टी ने हिंदुस्तान से अंग्रेजों को भगाया। और जब हम अंग्रेजों से लड़ाई लड़ रहे थे। जिन्होंने आपके महापुर्शों को फासी पर लड़काया। तब RSS अंग्रेजों के साथ खड़ी थी। यह पुरी दुनिया जानती है। और यह याद रखिए। यह जो वनवासी शब्द है। यह आपको खतम करने का शब्द है। और आदिवासी शब्द जो है। यह आपको हक दिलवाने का और यह आपको हिंदुस्तान के असली मालक बनाने का शब्द है। बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिन, नमस्कार.